Hello friends, welcome back. तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको किसान ड्रोन से संबंधित कुछ जानकारी देने वाला हूं। आप आवेदन कैसे कर सकते हैं, कितनी धरोहर राशि लगेगी और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको यहां पर देना होगा। तो सबसे पहले हम डीबीटी पर आ जाते हैं, आपको जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर सबसे पहले महत्वपूर्ण जानकारी हमारे सामने आ जाती है। तो मैं आपको इस महत्वपूर्ण जानकारी में कुछ जानकारी पढ़कर यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो दिनांक आठ अगस्त दो हज़ार तेईस दोपहर बारह बजे इसके आवेदन होना था, जो कि भाई यहाँ पर आवेदन निकल चुके हैं। तो अब आप बोलोगे कि हम आवेदन कैसे करें, तो उसके लिए भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो देखिए अनुदान योजना के अंतर्गत व्यक्तिगत श्रेणी, कृषक, कस्टम हायरिंग केंद्र संचालक, कृषि उपकरण उत्पादक संगठन वगैरह जो जो भी इच्छुक है यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हो। तो भाई आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। आवेदन के साथ साथ धरोहर राशि पाँच हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको देना होगा। ड्रोन पायलट के वैध लाइसेंस आपको अपलोड करना होगा, जो कि अनिवार्य है। ड्रोन पायलट लाइसेंस स्वयं का अथवा उनके प्रतिनिधि का हो सकता है। अब प्रतिनिधि यानी कि कोई भी आपका जो भी आपको याद नहीं है ड्रोन उड़ाना, भाई दूसरे के पास लाइसेंस है तो आपका प्रतिनिधि बन सकता है, वो उसका लाइसेंस आप यूज़ कर सकते हो, मतलब ड्रोन खरीदने के लिए भी, क्योंकि भाई ड्रोन लाइसेंस यहाँ पर ज़रूरी है। डिमांड ड्राफ्ट के संबंध में ज़िले के जो सहायक कृषि यंत्र है उसकी लिस्ट आप यहाँ से देख सकते हो। तो देखने हैं तो यहाँ पर क्लिक करें, आप यहाँ पर क्लिक करें। इसके बाद आपके सामने जो है यहाँ पर सहायक कृषि यंत्र की जो लिस्ट है वो आपके सामने आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर जिला सहायक कृषि यंत्र लिखा हुआ है, जिला भोपाल है तो सहायक कृषि यंत्र भोपाल, इस तरह से आपको जो है सहायक कृषि यंत्र के नाम से डीडी बनवाना होगा। तो यहाँ से आप लिस्ट देख लें। इसके बाद जो है आप आवेदन कैसे कर सकते हो, तो भाई आवेदन करने के लिए देखिए फिर से आपको बैक आना होगा। अब यहाँ पर देखिए मुख्य पृष्ठ पर अनुदान है तो आवेदन करें, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा, या फिर आप यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर भी आप क्लिक कर सकते हो, जहाँ से आप लॉगिन हो जाओगे। भाई अब यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन आपको नज़र आते हैं। पहला तो यहाँ पर अगर जिन लोगों ने पहले से रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो ठीक है, और नहीं तो आपको यहाँ पर नवीन पंजीकरण पर क्लिक कर कर जो है अपना नया पंजीयन करना होगा। अभी मेरे पास यहाँ पर जो ये थंब मशीन है नहीं, नहीं तो मैं आपको वो भी कर कर दिखा देता। तो यहाँ पर जो है मेरा अकाउंट जो है पहले से बना हुआ है, तो मैं आपको पंजीकृत किसान वाला जो ऑप्शन है यानी कि लॉगिन का, उस पर क्लिक कर कर बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो डैशबोर्ड में आपको आना है और थोड़ा सा नीचे आप आओगे तो आपको यहाँ पर क्रमांक, यंत्र और अंतिम तिथि नज़र आ जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर कृषि यंत्र के नाम लिखे हुए हैं और उनके सामने अंतिम तिथि यानी कि इसकी जो डेट लिखी हुई है, यानी कि इस तारीख तक आप अपने इस मतलब कृषि यंत्र के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर किसान ड्रोन भी लिखा हुआ है जिसकी तारीख है चार नौ दो हज़ार तेईस, यानी कि चार तारीख नौ महीना दो हज़ार तेईस तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है ये तारीख बाहर महत्वपूर्ण सूचना में नहीं दी है, ये जब आप अपना अकाउंट लॉगिन करते हो तब ये तारीख आपको नज़र आएगी, क्योंकि आप इन जो कृषि यंत्र है इनके लिए पात्र हो, इसीलिए ये तारीख यहाँ पर आपको नज़र आ रही है। अब भाई सभी जो है S C S T O B C general वाले जो भी हैं तो भाई अपना अकाउंट लॉगिन कर लें और यहाँ पर चेक कर लें कि आप जो है इन कृषि यंत्र के लिए पात्र हैं या नहीं है। अगर पात्र हैं तो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएगा और जिन जिन मतलब कृषि यंत्र के लिए आप पात्र हैं, उसकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है किसान ड्रोन नज़र आ रहा है भाई, चार नौ दो हज़ार तेईस तक हम जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको जो है अनुदान है तो आवेदन करें, यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपको किसान ड्रोन नज़र आ जाएगा जिसकी धरोहर राशि पाँच हज़ार रुपये है। अब यहाँ पर नॉर्मल सा जो है फॉर्म भरना होता है भाई आपको, वही कि बैंक का नाम चुन लें, है ना, और ड्राफ्ट नंबर और डीडी आपने कब बनवाई और उसको यहाँ पर अपलोड करना है। ये जानकारी यहाँ पर सिंपल सी आपसे मांगी जाती है। तो जिस भी बैंक से आप डीडी बनवाएं उसका नाम आपको ले लेना है, ड्राफ्ट नंबर डे और डेट और यहाँ पर अपलोड कर देना है उसको। अब भाई यहाँ पर देखिए आपको चार ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे जो कि हमने आ, स्टार्टिंग में ही पढ़ लिए थे कि भाई यहाँ पर जो किसान ड्रोन के लिए आपको लाइसेंस जो है वो अनिवार्य है। तो यहाँ पर आपको किसान, आपके पास अगर लाइसेंस नहीं है तो एक ऑप्शन वहाँ पर पहले था जो कि हमने अभी स्टार्टिंग में पढ़ा कि भाई अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है तो आप अपने प्रतिनिधि का लाइसेंस जो है यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर भी वही ऑप्शन लिखा हुआ है कि अगर आपके पास लाइसेंस नहीं है तो प्रतिनिधि का जो है आपको सहमति पत्र चाहिए होगा कि भाई हाँ मैं अपना लाइसेंस आपको यूज़ करने के लिए देता हूँ इस तरह से। तो एक सहमति पत्र आपको तहसील से बनवाना होगा, वो सहमति पत्र आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो आपको यहाँ पर डीडी और सहमति पत्र दोनों अपलोड करना होगा। अगर आपके पास लाइसेंस है तो आप लाइसेंस अपलोड कर सकते हो, अगर नहीं है तो आप सहमति पत्र अपलोड कर दें, क्योंकि यही बात हमारी स्टार्टिंग में लिखी हुई है भाई। यहाँ पर जो महत्वपूर्ण सूचना है उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है अनिवार्य है।
कि ड्रोन लाइसेंस
अब यहाँ पर जो है ड्रोन पायलट लाइसेंस स्वयं का अथवा उनके प्रतिनिधि का हो सकता है। तो यहाँ पर जो है महत्वपूर्ण सूचना में हमें क्लियर कर दिया था। तो भाई यहाँ पर जो है अगर आपके पास ड्रोन लाइसेंस है तो वो अपलोड कर दें, नहीं तो प्रतिनिधि का जो है सहमति पत्र लगाकर आप उसे यहाँ पर अपलोड कर दें। सहमति पत्र प्लस लाइसेंस दोनों यहाँ पर अपलोड करना होगा आपको पीडीएफ बनाकर। और इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपके मन में हो तो कमेंट करें दोस्तों। और भाई इसमें जो है ज़्यादा कुछ है नहीं, बस यहाँ पर आपको फाइल अपलोड करना है और इसके बाद आवेदन करें पर आपको क्लिक कर देना है, आपका आवेदन हो जाएगा। तो इस तरह से आप आवेदन कर सकते हैं। और इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करें दोस्तों। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें, ताकि इस तरह की और वीडियो आपके लिए मैं लाता रहूँ दोस्तों।
और दोस्तों।
यहाँ पर अगर आपको मेरी बात समझ में नहीं आ रही हो तो आप सहायता केंद्र पर भी कॉल लगाकर पूछ सकते हो, आपको नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप जो है होम पेज पर भी देख सकते हो।